हेलो प्यारे बच्चों, तो भाई कैसे हैं सभी बच्चे? आशा करती हूँ सभी बच्चे बहुत अच्छे होंगे, घर पर होंगे, स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। एक बार जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख के बता दो कैसे हो सभी, जल्दी से बच्चा। I hope आप सभी एकदम मस्त हो, है ना। तो स्वागत है आप सभी बच्चों का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम फिर आ गए हैं हमारे JNV NMMS की क्लास में, है ना। तो भाई यहाँ क्या करने वाले हैं हम, मेंटल एबिलिटी टेस्ट, यानी हमारा मेंटल लेवल क्या करने वाले हैं, इंक्रीज करने वाले हैं विद सम क्वेश्चंस, है ना, कुछ क्वेश्चन की हेल्प से, कुछ क्वेश्चन की सहायता से। जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ, JNV जवाहर नवोदय विद्यालय एक एग्जाम होता है जिसको पास करने पर आप उस विद्यालय में पढ़ सकते हो। NMMS national means cum merit scholarship test, ये एक टेस्ट है जो कक्षा आठ का बच्चा भी दे सकता है, नौ का बच्चा भी दे सकता है। और इस एग्जाम को अगर आपने पास कर लिया तो आपको अड़तालीस हजार रुपए की टोटल स्कॉलरशिप मिलेगी, हर साल बारह हजार रुपया नाइन्थ, टेंथ, इलेवंथ और ट्वेल्थ में, है ना। एट्थ क्लास आपका भी एंड होने वाला है, कुछ बच्चे नाइन्थ में जाने वाले हैं, तो नाइन्थ में जाने वाले हो तो भी किस बात की टेंशन, नाइन्थ में भी तो दे सकते हो, है ना। तो मेरे साथ प्रिपेयर करते चलें। अगर आप इन एग्जाम्स की प्रिपरेशन नहीं करना चाहते हैं, भाई जिंदगी में बड़े होके कुछ तो करना चाहते होंगे, और हर चीज के लिए ये तो चाहिए, और ये तभी शार्प होगा जब हम इसको दौड़ाएंगे घोड़े की तरह, है ना। तो क्या आप सभी बच्चे रेडी हैं? रेडी हो तो यार एक बार थम्स अप दिखा दो। Yes ma'am, we are ready. चलिए बहुत अच्छी बात है, I hope आप सभी बच्चे रेडी हैं। तो बिना किसी देरी के चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर वन पर। तो भाई क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर वन बोल रहा है कि सीता गीता से अधिक सुंदर है, लेकिन रीता जितनी सुंदर नहीं है। तो चलिए भाई थर्टी सेकेंड्स का समय है बच्चा पार्टी आपके पास, फटाफट आप आंसर दीजिए, है ना। और भाई मैं आपको बार बार कह रही हूँ, जो ये क्लास अटेंड नहीं करेगा उस बच्चे को एसएसटी की क्लास में एंट्री नहीं मिलेगी। अगर एसएसटी की क्लास पढ़नी है तो इस क्लास में एंट्री चाहिए ही चाहिए, ये क्लास पढ़नी ही पड़ेगी। जो नहीं पढ़ रहा है दोस्तों को बुला लो, है ना, अधिक से अधिक लोगों को शेयर करो। यूट्यूब पे नए हो तो सब्सक्राइब किए बिना ना जाना, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। थर्टी सेकंड में से ट्वेंटी सेकंड्स निकल चुके हैं, टेन सेकंड्स बचे हैं बेटा। चलिए देखते हैं भाई, गीता सीता से अधिक सुंदर है, तो भाई गीता जो है वो सीता से अधिक सुंदर है, चलो कोई बात नहीं, लेकिन रीता जितनी सुंदर नहीं है, मतलब रीता सबसे ज्यादा सुंदर है। तो सीता रीता से ज्यादा सुंदर है? नहीं भाई। सीता गीता जितनी सुंदर नहीं है, बिल्कुल सीता कम सुंदर है, गीता अधिक सुंदर है, बिल्कुल सही है।
गीता रीता से ज्यादा सुंदर है? नहीं। रीता गीता जितनी सुंदर नहीं है? नहीं। तो हमारा आंसर हो गया बी। जिस जिसका सही है ठोको हम सब यस मैम हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर टू, ए की माँ बी की बहन है और सी की बेटी है। डी बेटी है बी की और बहन है ई की, तो सी का ई से क्या संबंध है? 40 सेकंड्स का समय है आपके पास। चलिए बताइए बेटा, 40 सेकंड्स का आपके पास समय है, जल्दी करो बेटा। 40 सेकंड्स में से 20 सेकंड्स निकल चुके हैं बच्चा, जल्दी से बेटे। चलिए देखते हैं, ए की माँ बी की बहन है, ए की जो माँ है वो बी की बहन है और सी की बेटी है, यानी सी, सी का बच्चा बी और बी का बच्चा ए। ठीक है, चलिए डी बेटी है बी की, भाई डी जो है वो बी की बेटी है, है ना, सॉरी हाँ, और बहन है ई की। चलो, तो सी का ई से क्या संबंध है भाई? सी का ई से या तो नाना हुआ या नानी हुई। चलो जिसका सही है ठोको हम सब यस मैम सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, अगर स्ट्रीम लाइन के दूसरे, पांचवें, छठे और दसवें अक्षरों को मिलाकर कोई सार्थक अंग्रेजी का शब्द बनाना संभव हो तो शब्द का तीसरा अक्षर क्या होगा? इसमें भी बेटा आपको मैंने 40 सेकंड्स का समय दिया है। चलिए 40 सेकंड्स है बच्चा आपके पास, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर बताइए बेटा।
जल्दी से बच्चा, 40 सेकंड में से 20 सेकंड्स निकल चुके हैं। जल्दी करो बच्चा, क्लास को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करो। यूट्यूब पे नए हो तो सब्सक्राइब किए मत बिना मत जाना। और बेटा मैं बार बार कह रही हूँ, अगर आप ये क्लास अटेंड नहीं करोगे आपको और कोई क्लास अटेंड करने में नहीं दूंगी, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आज रात को 9 बजे से स्टार्ट हो रहा है आइंस्टीन और सुपर आइंस्टीन की खोज कंटेस्ट, तो भाई पार्टिसिपेट जरूर करें बेटा। चलिए, तो भाई आपका है S T R E A M L I N E, है ना। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10। दूसरा यानी टी, है ना, पांचवा यानी ए, छठा यानी एम और दसवां यानी ई। अगर इसको मिला के अगर हम सही सब बनाए वर्ड तो बनेगा टीम। क्या बनेगा? टीम बनेगा। चलो, इसका तीसरा अक्षर क्या होगा? तीसरा अक्षर है ए, तो तीसरा अक्षर हो गया ए। वेरी गुड बेटा। क्वेश्चन नंबर 4, शारदा ने दक्षिण दिशा में चलना शुरू किया। 15 मीटर चलने के बाद वह दो बार बाएं घूमी और 15 मीटर फिर चली। अब वह अपने प्रस्थान स्थल से कितना दूर है, किस दिशा में है? 40 सेकंड्स का समय है। जल्दी बताओ बच्चे, जल्दी से बताओ फटाफट सभी बच्चे। आपको करना है बेटा, अपने दिमाग के दौड़े घोड़ाओ, है ना, घोड़े दौड़ाओ, दौड़े नहीं घोड़े दौड़ाओ और फटाफट आंसर दो बच्चा, फटाफट। चलिए देखते हैं। शारदा ने दक्षिण में चलना शुरू किया, 15 मीटर चली, है ना, फिर वो बाएं मुड़ी, है ना, फिर वापस बाएं मुड़ी, 15 मीटर चली। चलो, तो वो अपने प्रस्थान स्थल से कितना दूर है, ये डिस्टेंस कितनी है? 15 मीटर। किस दिशा में है वो? यहां से है, यहां के पूर्व में, तो 15 मीटर पूर्व की ओर। वेरी गुड बेटा। क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर क्या आएगा ये बताना है।
चलिए भाई 35 सेकंड का समय है इस क्वेश्चन के लिए, जल्दी से करके बताओ बेटा क्या आएगा। जल्दी से बताओ बेटा, क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर क्या आएगा बच्चे। चलिए देखते हैं भाई, एक तीन आठ nineteen forty two eighty nine and question mark. देखो एक इंटू दो प्लस एक बराबर तीन, तीन इंटू दो छह प्लस दो कितना हुआ आठ, आठ इंटू दो सोलह प्लस तीन कितना हुआ उन्नीस। ठीक है, चलिए फिर उन्नीस इंटू दो बयालीस है ना, सॉरी अड़तीस, अड़तीस प्लस चार कितना हुआ बयालीस, फोर्टी टू इंटू दो कितना हुआ बेटा एटी फोर, प्लस पांच किया तो कितना आया बेटा एटी नाइन। अब क्या करना है, एटी फोर इंटू टू तो करना है, एक जोड़ा दो जोड़ा तीन जोड़ा चार जोड़ा पांच जोड़ा और छह जोड़ा, तो भाई ये कितना हुआ आठ वन सिक्सटी एट, इसमें छह जोड़ दो है ना, सॉरी चार दूनी आठ और आठ दूनी सोलह, इसमें छह जोड़ दो, आ जाएगा हमारा आंसर। कितना सिंपल है, कुछ करना था, कुछ करना ही नहीं था। चलो next question, question number six. ठीक है, ये क्वेश्चन आपका होमवर्क में है, जल्दी से इसको नोट कर लो। ये आपका चैलेंजर क्वेश्चन है बेटा, ये आपका चैलेंजर क्वेश्चन है और इस चैलेंजर क्वेश्चन को बेटा आप करेंगे, है ना, चैलेंजर क्वेश्चन को आप करेंगे, चैलेंजर क्वेश्चन है बेटा, इसको आप सॉल्व करेंगे और मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देंगे। ठीक है, और सभी को आंसर देने हैं। Question number seven, question mark के प्लेस पर क्या आएगा ये बताना है। चलो जल्दी से बताओ बेटे।
चलिए देखते हैं, है ना। देखो अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो, है ना, बीच वाले को, तो बीच वाला ई दो बार उल्टा है, एक बार सीधा है तो वापस दूसरी बार भी सीधा होगा, तो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, भाई क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर क्या आएगा? चलो फटाफट बताओ, थर्टी सेकंड्स का समय है, सभी बच्चे आंसर देंगे। बताओ बेटा, बताओ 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 बताओ, फटाफट बताओ। चलो देखो देखो अगर इन दोनों चित्रों को देखो तो दोनों में क्या है, एक फूल भरा हुआ है, है ना। चलिए एक डॉट वाला है, है ना, और कौन सा है, ये वाला है। तो देखो डॉट वाला यहाँ पर भी है, एक डॉट के अंदर, गोले के अंदर डॉट, गोले के अंदर डॉट यहाँ पे, यहाँ पर भी होगा, तो गोले के अंदर डॉट नहीं है, यहाँ पे मिसिंग है, तो वही हमारा आंसर हो गया। चलो क्वेश्चन नंबर नाइन, अगेन थर्टी सेकंड के लिए है क्वेश्चन, जल्दी से बताओ बेटा। चलिए तो भाई इस क्वेश्चन का होमवर्क में ही आप लिखेंगे, कमेंट बॉक्स में आंसर लिखेंगे। तो I hope आपको क्लास में मजा आया होगा। चलो किस किस को क्लास में मजा आया, किस किस को क्वेश्चन सॉल्व हुए बताओ। कोई ऐसा है जिसके ये नौ नौ क्वेश्चन सही है, नौ में से दो होमवर्क भी दिए तो सात क्वेश्चन सही है। I hope आपके सात क्वेश्चन सही होंगे, है ना। चलिए तो आज की क्लास को हम यहीं विराम देंगे। अधिक से अधिक दोस्तों को शेयर करो, लाइक करो, यूट्यूब पे नए हो तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। तो मिलते हैं बच्चा नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।